राम राम सभी को, आपके अपने इंडियन लाइफ चैनल पर सभी दर्शकों का स्वागत है। आज फिर एक नई वीडियो और नई जानकारी के साथ में वीडियो पेश है। भाइयों, आप देख पा रहे होंगे गेहूं का खेत है और गेहूं के खेत में कटाई चल रही है। मशीन द्वारा कटाई किसान भाई करा रहे हैं। भाइयों देखिए किस प्रकार गेहूं काट रही है मशीन। जिस भाई ने पहले कटाए होंगे उन्हें तो बिल्कुल अच्छे से पता होगा, मगर कई जगह ऐसी हैं कि वहाँ पे ये मशीन नहीं आई, किसी ने नहीं देखी। तो भाइयों आप देख पा रहे होंगे किस प्रकार जो है मशीन कितने अच्छे से गेहूं काट रही है। भाइयों मुझे सबसे अच्छी बात इसकी ये खासियत दिखाई दी, आप देख पा रहे होंगे जो ये साथ के साथ में पूली बांध रही है और पूली काफ़ी अच्छे से बांध रही है, बिल्कुल टाइट बांध रही है। कई मशीन ऐसी होती हैं कि वो पूली टाइट नहीं बांधती और अच्छी नहीं बांधती, थोड़ी ढिल्ली रह जाती है। एक बात और आप नोट करिए कि जहाँ कटाई कर रही है ये, वहाँ पर किसी प्रकार की भी गेहूं नहीं छोड़ रही या साइड में नहीं बखेर रही। तो भाइयों बहुत ही सफाई के द्वारा ये कार्य कर रही है। तो आप देख पा रहे हैं भाइयों बीसीएस कंपनी की ये मशीन है। मैंने इन भाई से बात करी तो मैं इन्हें बोल रहा था कि आप हमारे यहाँ भी आ सकते हैं काटने के लिए हमारे यहाँ। तो भाइयों इन्हें यहाँ से बिल्कुल भी फुर्सत नहीं है। वैसे हमारे क्षेत्र में मशीन आ गई है, हमारे पास में ही एक गांव है, उस गांव के अंदर मशीन जो है ये उपलब्ध हो गई है। भाइयों एक समय था कि तब लेबर इतनी थी कि किसान के यहाँ पर जाकर पूछते थे कि भाई कौन सा खेत कटना है। आज मशीनरी का युग आ गया है और देखिए आप किस प्रकार जो है गेहूं कटाई चल रही है। और आज एक कारण और भी है लेबर ना मिलने का। भाइयों जो नई जनरेशन है वो थोड़ी इस तरफ डाइवर्ट नहीं है, वो चलो एक अलग मैटर है जैसा भी है। तो आप देख पा रहे होंगे एक छोटा से अंजन के द्वारा जो ये मशीन चलती है। भाइयों एक बात तो मुझे इसके अंदर बड़ी अच्छी लगी, ये जो है Tractor वाली से मुझे ज़्यादा बेटर दिखाई दी। और कमेंट करके आप कमेंट में आप बताना कि आपको कौन सी अच्छी लगती है। भाइयों हमारे क्षेत्र में Tractor वाली भी थी और Tractor वाली में कई प्रकार की समस्या देखने के लिए मिली। सबसे बड़ी बात तो है कि सर्विस अच्छी नहीं है उन मशीनों की। दूसरी बात भाइयों इतनी सफाई से वे कार्य नहीं करती। तीसरी बात, यदि पीछे साइड की Tractor की लेकर आते हैं तो जो Tractor को चलाता है उसकी गर्दन पिछली साइड रहती है तो काफ़ी दर्द बना रहता है। यदि अगली साइड भी लगाई जाए तो वो थोड़ा ऊपर से काटती है, इतनी अच्छा कार्य मुझे नहीं लगता कि वो कर पाएगी और देखी भी है। तो आप ज़रूर अवश्य बताना कि आपको कौन सी अच्छी लगती है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक अवश्य करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले समय में आपको वीडियो मिल सके। सभी भाइयों को वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।